हेलो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम also, as well और too के बारे में पढ़ेंगे। सेंटेंस में इन तीनों का प्रयोग करते समय हमें कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए, कब हमें also का यूज़ करना चाहिए, कब as well का यूज़ करना चाहिए, कब too का यूज़ करना चाहिए, और सेंटेंस या क्लोज में इनकी पोजीशन कहाँ होगी, मतलब सेंटेंस या क्लोज में जब हम इनको यूज़ करेंगे तो इनको हम कहाँ पर यूज़ करेंगे। तो ये सब कुछ हम आज के इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले बात करते हैं पोजीशन की, कि सेंटेंस में इनकी पोजीशन कहाँ पर होती है। तो देखिए, also, as well और too, जैसा कि हम जानते हैं इन तीनों ही शब्दों का जो मीनिंग होता है वो सेम होता है, ठीक है। लेकिन सेंटेंस या क्लोज में जब हम इनको यूज करते हैं तो इनकी जो पोजीशन होती है वो अलग-अलग होती है, ठीक है, सेम पोजीशन नहीं होती है। अब सेंटेंस में जब हम इनको यूज करेंगे तो इनकी पोजीशन क्या होगी, तो देखिए जब हम also का यूज करते हैं तो also को हम सेंटेंस में मिड पोजीशन पे यूज करते हैं, ठीक है। सेंटेंस में जब इसको यूज करेंगे also को तो इसकी पोजीशन क्या होगी, वो मिड पोजीशन होगी। और as well और too, इन दोनों को जब हम यूज करेंगे सेंटेंस में तो इनकी पोजीशन होगी सेंटेंस या क्लोज में एंड पोजीशन, मतलब सेंटेंस के लास्ट में या क्लोज के लास्ट में। जैसे एग्जाम्पल देखिए, he not only sings he also dances. तो यहाँ पर देखिए also का प्रयोग किया गया है और यहाँ पर also को मिड पोजीशन पे यूज किया गया है। मिड पोजीशन मीन्स वर्ब से पहले, मेन वर्ब से पहले। तो मिड पोजीशन कहाँ पर होती है, अगर किसी सेंटेंस में जो वर्ब है वो सिंगल वर्ड वर्ब है तो उस वर्ब से पहले उस मिड पोजीशन होती है। अगर किसी सेंटेंस में एक हेल्पिंग वर्ब है और एक मेन वर्ब है तो मेन वर्ब से पहले मिड पोजीशन होती है। अगर किसी सेंटेंस में मेन वर्ब है और मेन वर्ब से पहले एक से ज़्यादा हेल्पिंग वर्ब्स हैं तो हेल्पिंग वर्ब जो सबसे पहले वाली हेल्पिंग वर्ब होगी उसके बाद मिड पोजीशन होती है। तो इस तरह जो also होता है इसको हम सेंटेंस में मिड पोजीशन पे यूज करते हैं, जैसा कि आप इस सेंटेंस में यहाँ पे देख रहे हैं also का प्रयोग डांस जो मेन वर्ब है इस सेंटेंस की इससे पहले हुआ है। नेक्स्ट सेंटेंस है he not only sings he dances as well. अगर हम यहाँ पे also का यूज ना करके as well का यूज करें या too का यूज करें, जो कि इस सेंटेंस में आप देख पा रहे हैं, तो अगर also की जगह आप as well या too का यूज करते हैं तो आप देख पा रहे हैं कि इनको इस क्लोज के लास्ट में यूज किया गया है, ठीक है। तो इस तरह से also, as well और too इनकी जो पोजीशन है वो आई होप आप समझ गए होंगे कि इनकी सेंटेंस में पोजीशन कहाँ पर होगी। Also को हम यूज करेंगे मिड पोजीशन पे और as well और too को यूज करेंगे एंड पोजीशन पे। लेकिन जो also होता है इसको हम सेंटेंस के शुरू में भी यूज कर सकते हैं। जैसे एग्जांपल देखिए, it is a nice watch but it is very small, also it is very expensive. तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये जो also है ये सेंटेंस के शुरू में यूज़ किया गया है। जब हम also को इस तरह से सेंटेंस के शुरू में यूज करते हैं तो हम इसके बाद एक कोमा का प्रयोग करते हैं, ठीक है।
उसके बाद है रेफरेंस। भाई जब हम किसी सेंटेंस में इन तीनों का यूज करेंगे तो ये किसको रेफर करेगा, ठीक है। जब भी हम किसी सेंटेंस में as well या too या also का यूज करते हैं तो ये किन को रेफर करते हैं, ठीक है, किस चीज़ को रेफर करेंगे। तो जब भी हम किसी सेंटेंस में also, as well या too का प्रयोग करेंगे तो ये डिफरेंट थिंग्स को रेफर करते हैं, ठीक है, ये अलग-अलग चीज़ों को रेफर करते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने इस सेंटेंस लिखा I play cricket as well. अब मैंने इस सेंटेंस में as well यूज़ किया, आप यहाँ पे too का यूज़ भी करके देख सकते हैं, ठीक है। आप चाहें तो यहाँ प्ले से पहले also का भी यूज़ करके देख सकते हैं। मतलब आप अगर इस सेंटेंस में as well, too या, अ, जो है also, इन तीनों में से किसी का भी यूज़ करेंगे तो ये किसको रेफ़र करेगा, ठीक है। अब ये चीज़ जो है भाई ये किसको रेफ़र कर रहा है, तो ये जो चीज़ है ये सेंटेंस पे क्लियर नहीं लिखी मिलेगी आपको, मतलब आप इसको आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे किसको रेफ़र कर रहा है। अब जैसे मैंने ये सेंटेंस लिखा I play cricket as well, अब यहाँ पे मैंने as well यूज़ किया, मैं सिर्फ आपको इस सेंटेंस में as well के द्वारा समझा रहा हूँ, ठीक है। बाकी ये चीज़ तीनों पे लागू होगी, also पे भी और too पे भी। तो मैंने यहाँ पे सेंटेंस लिखा I play cricket as well. अब इस सेंटेंस के तीन मीनिंग निकलते हैं क्योंकि यहाँ पर जो as well है ये तीन चीज़ों को रेफर कर रहे हैं। वो तीन चीज़ें क्या क्या हैं भाई? पहला तो ये हो सकता है कि इस सेंटेंस के द्वारा, जैसे मैंने यहाँ पे यूज़ किया ना as well यूज़ किया, तो मैं इसके द्वारा ये कहना चाहता हूँ कि other people play cricket and I play cricket as well. भाई दूसरे लोग भी क्रिकेट खेलते हैं और मैं भी क्रिकेट खेलता हूँ, ठीक है। दूसरा ये भी हो सकता है कि I play other games and I play cricket as well, कि मैं दूसरे गेम भी खेलता हूँ और मैं उसके साथ साथ क्रिकेट भी खेलता हूँ। तीसरा जो है, जो जिस चीज़ को रेफर कर सकता है वो है I like cricket, मैं मुझे क्रिकेट पसंद है and I play cricket as well, और मैं क्रिकेट खेलता भी हूँ। तो जब भी हम इनको यूज़ करते हैं सेंटेंस में also, as well और too को, तो इस प्रकार से डिफरेंट थिंग्स को रेफर करते हैं। अब सवाल ये उठता है कि हमें कैसे पता चलेगा कि भाई हम किस चीज़ को रेफ़र करवा रहे हैं, ठीक है। तो क्या होता है कि जब भी हम इंग्लिश बोल रहे होते हैं तो हम अपने लिसनर के सामने अपनी बात कहते समय हम जब भी इन शब्दों का यूज़ करते हैं तो हम इन शब्दों के द्वारा जिस चीज़ को रेफ़र करवाना चाहते हैं उस चीज़ को स्ट्रेस कर देते हैं। अब मान लीजिए कि मैं यहाँ पे as well यूज़ किया मैंने यहाँ पे, और मैं अपने आप को, मतलब ये मीनिंग मैं रेफ़र करवाना चाहता हूँ पहला, ठीक है, तो मैं आई को स्ट्रेस कर दूँगा, आई को एम्फेसाइज करके बोलूँगा, मतलब I play cricket as well, इस तरह से। अगर मैं क्रिकेट को रेफ़र करवाना चाहूँगा तो मैं क्रिकेट को स्ट्रेस कर दूंगा, जैसे I play cricket as well, ठीक है, क्रिकेट मतलब स्ट्रेस करके बोलूँगा मैं। उस प्रकार अगर मैं प्ले को रेफ़र करवाना चाहूँगा तो मैं प्ले को स्ट्रेस कर दूंगा, जैसे I play, I play cricket as well, इस तरह से।
तो ये सिर्फ हमारी जो स्ट्रेस है, मतलब जो हम एम्फेसाइज करके बोलेंगे, उससे ही ये चीज़ पता चल सकती है हम किस चीज़ को रेफ़र करवाना चाह रहे हैं। अगर हम सिंपली ये सेंटेंस लिख देंगे इस, इस तरह से, तो ये, ये जो लिखा हुआ सेंटेंस है इसमें as well अगर यूज़ किया है तो तीन चीज़ें रेफ़र करेंगी, ठीक है। इन तीन चीज़ों को हम रेफ़र कर रहे हैं। अब लिखते समय हमें कैसे पता चलेगा, तो ये जो पहले जो कॉन्टेक्स्ट आ चुका होगा पहले, ठीक है, इस सेंटेंस से पहले जो कॉन्टेक्स्ट चला आ रहा है उसके द्वारा इस चीज़ को हम पहचान सकते हैं कि भाई जो राइटर है या जो स्पीकर है वो इस शब्द के द्वारा किस चीज़ को जो है, अ, रेफ़र करना चाहता है, ठीक है। तो ये रेफरेंस यहाँ पर ये होता है। तो जब भी हम as well, too या also का यूज करते हैं किसी भी सेंटेंस में, तो इस तरह से डिफरेंट थिंग्स को रेफ़र करते हैं, किसी एक पॉइंट को रेफ़र नहीं करते हैं, ठीक है। ये कॉन्टेक्स्ट से पता चलता है या फिर जो स्पीकर, अ, बोल रहा होता है तो जो बोलते समय वो उस चीज़, जिस चीज़ को रेफ़र करवाना चाहता है उस चीज़ को जो है वो स्ट्रेस करके बोलता है। उसके बाद है हम फॉर्मल और लिटरेरी स्टाइल में हम too को डायरेक्ट सब्जेक्ट के बाद भी यूज कर सकते हैं। अभी तो हमने क्या सीखा था कि भाई जो too का यूज हम करते हैं तो वो सब्जेक्ट, अ, मतलब too का यूज अगर किसी सेंटेंस में करेंगे तो वो क्लोज या सेंटेंस के लास्ट में करेंगे, एंड पोजीशन पे, जिसे आप यहाँ देख पा रहे हैं too, ही डांसेस too. लेकिन क्या होता है कि हम फॉर्मल और लिटरेरी स्टाइल में too का प्रयोग सब्जेक्ट के तुरंत बाद भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे हैं I too have experience despair. यहाँ पर जो too का प्रयोग है देखिए सब्जेक्ट के तुरंत बाद किया गया है, ठीक है। और जब हम इस तरह से too का प्रयोग सब्जेक्ट के बाद करते हैं तो हम too के दोनों तरफ क्या करते हैं, कोमा का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद हम बात करते हैं कि also, as well और too, ठीक है, और either, इनका प्रयोग हम नेगेटिव सेंटेंसेस या नेगेटिव क्लॉजेज में कैसे करेंगे। तो देखिए, अगर हम किसी नेगेटिव आइडिया या नेगेटिव फैक्ट के साथ कोई दूसरा नेगेटिव आइडिया या नेगेटिव पॉइंट जो है वो ऐड कर रहे हैं, तो हम ये जो दूसरा नेगेटिव पॉइंट या नेगेटिव फैक्ट जो होगा इसमें हम नोट के साथ either का यूज करते हैं, ठीक है। also, as well और too का प्रयोग नहीं करते हैं और ना नीदर का प्रयोग करते हैं। जैसे ये सेंटेंस देखिए, Kamal is not here today, ठीक है, यहाँ पर ये नेगेटिव आइडिया है, Kamal is not here today negative idea है। उसके बाद हमने एक दूसरा नेगेटिव आइडिया लिखा है यहाँ पे देखिए, she is, uh, Saral is not here either, मतलब हम यहाँ ईदर का प्रयोग किस हिंदी के मीनिंग के लिए करें, भी के लिए। जैसे Kamal is not here today, Kamal आज या नहीं है, सरल भी नहीं है, हम ये कहना चाह रहे हैं। तो भी के लिए हम क्या यूज करते हैं, भी के लिए हम सब जानते हैं भाई हम also यूज करते हैं, too का भी यूज करते हैं और as well जो होता है इसका भी यूज करते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपके सामने ऐसे दो आइडिया जिसमें पहला आइडिया नेगेटिव है और दूसरा आइडिया भी नेगेटिव है, ठीक है, और ये जो आइडिया दूसरा ये इसमें पहले वाले में ऐड किया गया है, मतलब इसका जो रिलेशन है वो पहले वाले आइडिया से, ठीक है, तो आपको क्या करना है कि जो दूसरा जो आइडिया है, दूसरी जो स्टेटमेंट है ये, ये नेगेटिव होगी और आपको इसमें लास्ट में ईदर यूज करना पड़ेगा भी के लिए। जो हिंदी में भी लिखते हैं तो इसके लिए आपको ईदर लिखना पड़ेगा, also too as well का यूज आप नहीं कर सकते हैं। इसी प्रकार से देखिए, you can't have tea and you can't have coffee either. तो यहाँ पर देखिए ये नेगेटिव आइडिया है, you can't have tea negative idea है, नेगेटिव सेंटेंस है, ठीक है, ये नेगेटिव क्लोज है। And you can't have coffee either, और यहाँ पर ये देखिए फिर एक नेगेटिव आइडिया इसमें ऐड किया गया है, पहले वाले में ही नेगेटिव आइडिया ऐड किया गया है ये। तो इसमें हम नोट के बाद आगे चल के लास्ट में ईदर का प्रयोग करते हैं। ठीक है, हम भी की सेंस में also too as well का यूज नहीं करते हैं। ये सिर्फ आपको तब याद रखना है जब दोनों नेगेटिव आइडिया, मतलब दो नेगेटिव आइडियाज़ जो एक दूसरे से रिलेट करते हैं उनको जब आप लिख रहे होते हैं तो जो सेकंड जो नेगेटिव आइडिया होगा उसके लास्ट में आपको भी की सेंस में ईदर का यूज़ करना होता है। लेकिन अगर आप किसी पॉजिटिव आइडिया में, मतलब अफर्मेटिव आइडिया में नेगेटिव आइडिया अगर लिख रहे हैं, मतलब पहला आइडिया जो है वो अफर्मेटिव है और दूसरा नेगेटिव है। जैसे अभी तक तो क्या था, पहला नेगेटिव था दूसरा भी नेगेटिव था, लेकिन अभी क्या होगा, पहला अफर्मेटिव होगा दूसरा नेगेटिव होगा, तो आप also का यूज़ भी कर सकते हैं, as well का यूज़ भी कर सकते हैं, too का यूज़ भी कर सकते हैं। ठीक है, नोट के बाद जैसे देखिए यू कैन हैव टी, आप टी ले सकते हैं, but you can't have coffee too. ठीक है, तो यहाँ पे देखिए ये पॉजिटिव है, अफर्मेटिव सेंटेंस है ये, मतलब अफर्मेटिव क्लॉज है ये, और यहाँ पे आगे चल के देखिए ये नेगेटिव है, ये अफर्मेटिव है, ये नेगेटिव है। तो नेगेटिव में देखिए ये नोट हो गया हेल्पिंग वर्ब के बाद, इसके बाद आपको लास्ट में too यूज कर सकते हैं यहाँ पे। इसी प्रकार से ये देखिए he is very hard working, वो बहुत ही हार्ड वर्किंग है, but he is not very punctual as well. तो यहाँ पे देखिए ये पॉजिटिव है, ये अफर्मेटिव आइडिया है ना, ये he is very hard working. इसके बाद देखिए हमने दूसरा जो आइडिया लिखा है वो नेगेटिव है, तो आप लास्ट में as well यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसे आप as well और too या also का यूज़ कर सकते हैं जब आप अफर्मेटिव आइडिया में कोई नेगेटिव आइडिया प्लस कर रहे हैं। लेकिन अगर आप नेगेटिव आइडिया में या नेगेटिव फैक्ट में दूसरा नेगेटिव पॉइंट अगर ऐड कर रहे हैं तो फिर आपको लास्ट में also too या as well का प्रयोग भी की सेंस में नहीं करना है, वहाँ पर आपको either का यूज़ करना है। ठीक है, नीदर का यूज़ भी नहीं करना है, ये भी ध्यान रखना है। तो कैसा लगा ये वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video, happy learning, bye bye.